Hey guys welcome back to my Photoshop series और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम अपने प्रोडक्ट मैनिपुलेशन डिज़ाइन के लिए इस तरह का एक 3D base हम Photoshop में कैसे इजीली क्रिएट कर सकते हैं। So without any further ado let's start the video so इसके लिए मेरे पास यहाँ पर अपना कैनवस ओपन है एंड मैंने यहाँ पर इसके ऊपर एक ग्रे बैकग्राउंड यहाँ पर लगाया हुआ है, जिसका कलर कोड है ये। एंड इसे मैंने यहाँ पर प्लेस किया हुआ है, ठीक है? स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर अपने शेप टूल में से यहाँ पर से एलिप्स टूल यहाँ पर लेना है, ठीक है? और यहाँ पर हमें इस तरह का एक यहाँ पर शेप क्रिएट करना है, ठीक है? इस तरह का। मैं इसका कलर यहाँ से चूज़ कर रहा हूँ ग्रीन, ठीक है? ये वाला ग्रीन, ठीक है? और इसे मैं इस तरह से ऊपर प्लेस कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं ऑल्ट होल्ड कर रहा हूँ, ठीक है? और इसका एक यहाँ पर डुप्लीकेट ले रहा हूँ, ठीक है? ये हमारा है एलिप्स टू, ठीक है? एंड ये हमारा है एलिप्स वन, ठीक है? मैं वन को अपने ऊपर रख रहा हूँ इस तरह से, ये हमारा वन एंड ये हमारा टू। मैं इसे थोड़ा सा यहाँ पर क्लोज कर रहा हूँ अराउंड दिस मच। एंड इसके बाद हमें यहाँ पर लेना है रेक्टेंगल टूल, ठीक है? और यहाँ से हमें जूम इन करके इस तरह से हमें इसके एज से हमें इस तरह से एक रेक्टेंगल यहाँ से क्रिएट करना है, ठीक है? इस तरह से मैं अभी के लिए इसका जो कलर है वो वहाँ वो यहाँ से कुछ और कर रहा हूँ और यहाँ से हमें इसके एज को यहाँ पर मिलाना है। इसे मिलाने के लिए आपके पास यहाँ पर दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ से कंट्रोल टी कर सकते हो और इसे इस तरह से आप मैच कर सकते हो, या फिर आप यहाँ से शेप टूल में जाकर यहाँ से इसके राउंडनेस को यहाँ से इसके इस तरह से इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़ कर सकते हो, या फिर आप प्रॉपर्टीज़ में जाके यहाँ से इसके राउंडनेस को आप यहाँ से इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़ कर सकते हो। तो मैं इसे यहाँ पर प्लेस कर रहा हूँ, ये यहाँ पर ठीक है अराउंड 64। एंड अब मैं इसका कलर वही कर रहा हूँ जो हमारा ये वाला है, ठीक है। मैं इसे ओके कर रहा हूँ और यहाँ पर इसे कंट्रोल टी करके यहाँ से इसे मैच करा रहा हूँ इस तरह से। सेम यहाँ पर भी हमें वही करना है इस तरह से, और यहाँ पर भी हमें ठीक करना है इस तरह से। एजेस को यहाँ पर मिलाने के बाद हमें यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है यहाँ से, और यहाँ से इस रेक्टेंगल लेयर को एंड इस बॉटम एलिप्स लेयर को यहाँ से सिलेक्ट करना है शिफ्ट होल्ड करके, और यहाँ से कंट्रोल ई करना है। तो यहाँ पर ये दोनों शेप यहाँ पर मर्ज हो जाएंगे, ठीक है, इस तरह से ये दोनों शेप यहाँ पर मर्ज हो चुके हैं। एंड फाइनली अब हमें यहाँ से सिंपली और अब हमें फाइनली इस मर्ज लेयर के थंबनेल पर डबल क्लिक करना है इस तरह से, या फिर हम चाहें तो यहाँ से शेप में जाकर इस तरह से यहाँ से भी इसका फिल चूज़ कर सकते हैं। मैं सिंपली यहाँ पर इसके लेयर वाले थंबनेल पर यहाँ पर क्लिक करूँगा इस तरह से डबल क्लिक, और यहाँ से मैं इसका इस तरह से कलर को यहाँ पर डार्क करूँगा। ठीक है, and have a look at this, यहाँ पर एक 3D यहाँ पर base हमारा क्रिएट हो गया है। इसे और भी ज़्यादा यहाँ पर रियलिस्टिक करने के लिए हमें यहाँ पर इस मर्ज लेयर के ठीक ऊपर हमें यहाँ पर एक लेयर क्रिएट करना है। ठीक है, और यहाँ पर राइट क्लिक करके यहाँ से इसे क्रिएट क्लिपिंग मास्क करना है। यहाँ से सिंपली हमें ब्रश लेना है एंड हमें इसका जो फ्लो है वो यहाँ पर अराउंड 15 टू 10 परसेंट यहाँ पर रखना है। ठीक है, ब्लैक कलर हम यहाँ से लेंगे फोरग्राउंड कलर में, और यहाँ से हम सिंपली इस तरह एज में इसके यहाँ पर ब्लैक से इस तरह से पेंट करेंगे ताकि इसका एक यहाँ पर base शेडो यहाँ पर क्रिएट हो जाए। ठीक है, इस तरह से आप चाहो तो इसके मिडिल वाले एज पर भी यहाँ पर इस तरह से अराउंड अराउंड टू या थ्री परसेंट फ्लो रख के आप यहाँ से इस पर पेंट कर सकते हो इस तरह से। एंड इवन आप इस base का जो लेयर है, जो अपर पार्ट है, वो आप यहाँ से इस एलिप्स वाले लेयर पर डबल क्लिक करके यहाँ से इसका जो कलर है वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, जो चाहो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। इस तरह से आप जो चाहो वो यहाँ पर चेंज कर सकते हो। मैं इसे यहाँ पर कैंसिल कर रहा हूँ एंड ये हमारा यहाँ पर 3D base for our product manipulation design is ready. और आज के इस लेसन के लिए बस इतना ही। और अगर आपके मन में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे ऑफकोर्स इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में यहाँ पर पूछ सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।